केंद्र सरकार द्वारा लाए गए कृषि बिल के विरोध में किसानों का आंदोलन देश के कई हिस्सों में लगातार जारी है। अगर बात करें राजधानी लखनऊ की तो यहाँ पर कल किसान ट्रैक्टर यात्रा निकालकर राज्यपाल को ज्ञापन सौंपेंगे, जिसको लेकर राजधानी के गोसाईगंज क्षेत्र के विरुहा गाँव में किसान एकत्रित हो रहे हैं। यहाँ पर प्रदेश के कई जिलों से किसान आकर कल राजभवन के लिए ट्रैक्टर यात्रा के माध्यम से कूच करेंगे, लेकिन किसानों की इस ट्रैक्टर यात्रा को देखते हुए बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात किया गया। नवभारत समाचार लखनऊ, उत्तर प्रदेश से अश्विनी कुमार की रिपोर्ट।
देखो, जब किसी का मन साफ होता है तो बात बन जाती है। जिस दिन से ये कानून आए, तीन कानून देश के अंदर आए और उस कोरोना महामारी के दरमियान आए, किसान फर्स्ट डे से इसका विरोध कर रहा है। हम कहते हैं जो दवा हमारे फायदे की नहीं है, हमको पता है ये दवा खाने के बाद हम मर जाएँगे, तो हम वो दवा हमको काहे ज़बरदस्ती खिला रहे हो? भाई कौन होते हैं एमएसपी को आप घोषित करते हो न्यूनतम समर्थन मूल्य, और इसके बाद में किसान का धान अठारह सौ अड़सठ वाला धान आठ नौ सौ रुपये में बेचने को मजबूर हुआ। एक एक महीने, डेढ़ डेढ़ महीने से किसानों की टाली खड़ी थी और ये भी कहा गया कि हम सरदारों का धान नहीं खरीदेंगे। एक जिले में एक महिला अफसर ने कहा और वहां के जिलाधिकारी ने बुला के उनसे माफी मंगाया, माफी मांगा। हम तो कहते हैं सरकार को उस पर कार्रवाई करनी चाहिए थे, सस्पेंड करना चाहिए थे, एक मैसेज देना चाहिए थे। धान खरीदारी में आप देख लो, मुख्यमंत्री जी ये चिल्लाते रहे, कहते रहे, जिस जिले में अनियमितता आएगी वहां का जिले जिलाधिकारी जिम्मेदार होगा। भाई बताओ कितने अधिकारी सस्पेंड हुए। गन्ने की पर्ची आप देख लो, जीरो जीरो लिख के आ रहा। जब कांग्रेस की सरकार थी तो भारतीय जनता पार्टी के लीडर जंतर मंतर पे सिलेंडर, आलू, गोभी, बैंगन का माला पहन के चिल्लाते थे, गन्ना किसानों को साढ़े चार सौ रुपये देंगे हम। मोदी जी ने कहा हमारी सरकार आएगी, डिजिटल पेमेंट होगा।
सर सरकार कह रही है केंद्र
नहीं, गन्ने का किसान उसका बकाया है, साढ़े चार सौ रुपया रेट नहीं दे रहे, जबकि गन्ना एक्ट कहता है कि जो गन्ना आज गन्ना देगा चौदह दिन में उसका भुगतान होगा। होगा। आज हमारा जो गेहूं उन्नीस सौ पच्चीस रुपए का था, जिस किसान ने अपने घर में थोड़ा बहुत रख रखा था, उसका गेहूं बिक रहा पंद्रह सौ चौदह सौ रुपये में। और बाबा रामदेव जो डेढ़ लाख का है उसका आटा बिक रहा पैंतीस रुपए का। आशीर्वाद आटा, ये जितने किसान हम आपके माध्यम से कहना चाहते हैं, आशीर्वाद आटा ना खरीदो, फॉर्चून का तेल ना खरीदो, दैनिक जागरण पेपर न पढ़ो, जी न्यूज़ का समाचार न देखो, ये देखो इस सारे उस पे किसान को जाना होगा, विरोध होगा किसी व्यक्ति का। जब उसके आर्थिक स्थिति को आप कमजोर कर दोगे तो उसका नामो निशान मिट जाएगा। आज किसान को जो आधे रेट मिल रहे हैं, इसलिए सरकार इस देश के किसान को मजदूर बनाना चाह रही है। सरकार सरकार की नीति है। तो इन तमाम बातों को लेकर जो हमारे नेता राकेश टिकैत जी के निर्देश पर आदरणीय चौहान साहब, राजेश सिंह चौहान के नेतृत्व में तेईस तारीख को ज्ञापन देंगे और गवर्नर को देंगे। देखते रहो आगे होता क्या है।
सर अगर विफल कर दिया पुलिस ने तब अगला प्लान क्या रहेगा?
विफल तो ये सिंघू बॉर्डर को कहा कि ये खालिस्तानी है, इनका पैसा पाकिस्तान से आ रहा, इनका पैसा चाइना से आ रहा है। इसके बाद में आप देखते रहो कौन कौन बॉर्डर सज गए। बाबा जी मोदी को कहे कि नहीं, पूर्वांचल में तो ये आंदोलन नहीं है, कुछ जाट और जट्ट वाले जाट ये आंदोलन कर रहे हैं, वो बड़े किसान हैं। अब वो जाट वाले और जट्ट वाले दोनों यहाँ भी इकट्ठा हो गए। तेईस तारीख का इंतजार करो, थोड़ा अभी धैर्य बनाए रखो, आगे देखा जाएगा।